प्यार ऐसा कि जेल से भी रोज चिट्ठियां आती हैं, वो भी एक महाठग का। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड की एक्ट्रेस jacquelinefernandez और महाठग Sukesh Chandrashekhar दोनों कभी एक दूसरे से पागलों की तरह प्यार करते थे, लेकिन जब महाठग ठगी के मामले में पकड़े गए और उन्हें जेल हो गई, तब जैकलिन भी पुलिस के निशाने पर आ गई थी, जिसके बाद जैकलिन ने सुकेश के साथ अपने रिश्ते को लेकर कन्नी काटने लगी। लेकिन सुकेश दीवानों की तरह जेल से भी जैकलिन के लिए चिट्ठियां लिखते रहता है। अब हाल ही में सुकेश ने जैकलिन को लेकर किसी को मानहानि का नोटिस भी भेज दिया है। जैकलिन ने कुछ दिन पहले हॉलीवुड एक्टर और मार्शल आर्ट एक्शन फिल्म के लिए जाने जाने वाले हॉलीवुड अभिनेता जीन क्लाउड वान डेम के साथ एक्स पर अपनी फोटो डाली थी, जिस पर mika singh ने एक कमेंट किया था। mika ने अपने कमेंट में लिखा था, आप बहुत सुंदर लग रही हैं, वह सुकेश से कहीं बेहतर है। लेकिन बाद में mika singh ने इसे हटा दिया, मगर उससे पहले बहुत से लोग इसे पढ़ चुके थे। अब इसके बाद सुकेश का दीवानापन तो बोलना ही था। सुकेश ने तुरंत ही अपने वकील अनंत मलिक द्वारा mika singh को नोटिस भिजवा दिया। नोटिस में लिखा था, आपके बयान ने हमारे क्लाइंट के चरित्र और व्यक्तित्व के बारे में व्यापक सार्वजनिक चर्चा शुरू कर दी है, जिससे उन्हें मीडिया के सवालों का सामना करना पड़ रहा है। यह स्थिति उनके मौजूदा संकट को बढ़ा रही है और लगातार मीडिया ट्रायल के कारण महत्वपूर्ण चुनौतियां खड़ा कर रही है। हमारा मुवक्किल एक प्रतिष्ठित व्यक्ति है और भारतीय फिल्म उद्योग विभिन्न व्यावसायिक घरानों और राजनीतिक हलकों में उसकी साख है। वह राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर सद्भावना और प्रतिष्ठा रखते हैं। आप स्वयं बॉलीवुड उद्योग के सदस्य होने के नाते इस क्षेत्र में अपना नाम बनाने के लिए किए जाने वाले संघर्षों से अच्छी तरह परिचित हैं। हालांकि आपकी टिप्पणी ने न केवल हमारे मुवक्किल की छवि खराब की है, बल्कि उनके व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन पर भी प्रतिकूल प्रभाव डाला है। आपको यह स्पष्ट किया जा रहा है कि इस तरह हमारे मुवक्किल को बदनाम करने और उनकी प्रतिष्ठा धूमिल करने के लिए आपकी ओर से यह जानबूझकर किया गया एक हताशापूर्ण कार्य है और हमारा क्लाइंट इस तरह के व्यवहार को बर्दाश्त नहीं करेगा। यह उल्लेख करना उचित है कि मानहानि एक आपराधिक कृत्य है जिसमें 2 साल तक की जेल की सजा हो सकती है। इसके अलावा आपको यह भी सूचित किया जाता है कि आपका बयान हमारे मुवक्किल के व्यक्तित्व अधिकारों का भी हनन है, जिसकी गारंटी संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत दी गई है। आपको यानी mika singh को निर्देश दिया जाता है कि आप तुरंत हमारे मुवक्किल से बिना शर्त माफी मांगे, किसी भी तरह के झूठे व अपमानजनक बयान देना बंद करें और हमारे मुवक्किल को और अधिक परेशान करने से बचे। वेल दोस्तों, आप लोगों का इस बयान पर क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी ही जानकारियों के लिए हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए।